हेलो दोस्तों, नमस्कार। और आज हम आपको लेकर के आए हैं network switch क्या होता है। जो networking में हम जो switch यूज करते हैं वो क्या काम करता है, उसकी क्या ज़रूरत पड़ी network switch को यूज करने की, और इससे संबंधित जितने भी जो कंपटीशन की एग्ज़ाम होती हैं उसमें पूछे जाने वाले प्रश्नों के बारे में आज हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक switch क्या है। तो चलिए वीडियो पर वीडियो पर चलते हैं। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा देखना है और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में निम्न बिंदुओं पर हम डिस्कस करेंगे। Switch क्या है, switch के कितने प्रकार होते हैं, switch क्या कार्य करता है, switch के क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं, मतलब switch जो, जो इनका जो कॉम्बिनेशन है, switch किस किस चीज़ से बन करके बना है, उसके क्या परफॉर्मेंस होती है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Switch कैसे काम करता है, switch की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं और परीक्षा के लिए जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Switch, network switch क्या है? Switch एक ऐसी networking device होता है जो किसी नेटवर्क में राउटर और अदर device को एक दूसरे के साथ कनेक्ट होने में मदद करता है, जिससे कि वो डाटा का ट्रांसफ़र नेटवर्क में कर सके। मतलब एक switch ऐसी एक networking device है, उस switch के साथ हम राउटर को कनेक्ट कर सकते हैं। Switch के साथ हम हमारे जो होस्ट होते हैं, मतलब जो पीसी होते हैं, कंप्यूटर होते हैं, लैपटॉप होते हैं, उनको एक दूसरे आपस में कनेक्ट करके और उनके बीच में कम्युनिकेशन हम करा सकते हैं। ये network switch पूरी तरह से सिमिलर होता है। ये network switch पूरी तरह से सिमिलर होता है। ये switch नेटवर्क हब के समान ही होता है। मतलब जो switch होता है हब के समान, हब और switch देखने में एक जैसे होते हैं, लेकिन एक switch होता है वो हब की तुलना में इंटेलिजेंट होता है, क्योंकि जो हब होता है, हब के पास यदि और कोई डाटा आता है तो हब अपने अगर यदि कोई हब आठ पोर्ट का है तो उसके पास यदि कोई डाटा आता है तो वो उस डाटा को पूरे आठ के आठ पोर्ट पर ट्रांसफ़र करता है, जबकि switch ऐसा नहीं करता। Switch करता क्या है कि जैसे ही उसके पास कोई डाटा आता है तो पहले उसको डिटरमाइन करता है कि ये क्या है, उसके बाद उसके मैक एड्रेस और उसके आईपी एड्रेस को वो क्लियर करता है कि ये किस मैक एड्रेस और किस पोर्ट पर जाना है। उसके बाद वो उस डेस्टिनेशन पोर्ट तक उसको वो ट्रांसफ़र करने का काम करता है। तो इंटेलिजेंट का तात्पर्य ये है कि इंटेलिजेंट मतलब जो switch आए हुए पैकेट को पहले निरीक्षण करता है, उसके सोर्स और डेस्टिनेशन के एड्रेस को डिटरमाइन करता है और फिर उस पैकेट को अकॉर्डिंगली सही जगह पर फॉरवर्ड कर देता है। अब ऐसा करने से यदि अगर वो एक ही पोर्ट पर ट्रांसफ़र करना है तो switch उस डाटा को एक ही पोर्ट पर ट्रांसफ़र करेगा, बाकी के सात पोर्ट को वो वेकेंट रखेगा। इसका मतलब इससे ऐसा करने से उसकी जो बैंडविड्थ जो कंज्यूम होती थी हब के द्वारा, ऐसा switch के द्वारा नहीं होती। इसका मतलब हमारी जो बैंडविड्थ है वो पूर्ण रूप से इम्प्रूवमेंट रहती है। आज के समय में अगर हम बात करें तो switch hundred M B P S और गीगाबिट पोर्ट के सपोर्ट करते हैं। और जो switch होता है ओ एस I layer का जो ओ एस I model होता है उसके लेयर टू पर ऑपरेट होते हैं। switch के प्रकार, type of the switch. Computer network में विभिन्न प्रकार के स्विचों का उपयोग किया जाता है, जैसे मुख्य रूप से इन्हें चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। अनमैनेजेबल switch होता है पहला, दूसरा मैनेजेबल switch, थर्ड है लैन switch और फोर्थ है poe switch. तो मैनेजेबल switch क्या होता है? इस प्रकार के switch ज़्यादातर छोटे होम नेटवर्क और स्मॉल बिजनेस में यूज होते हैं, क्योंकि ये प्लग एंड प्ले होते हैं, तुरंत उनको इंस्टॉल किया जा चला मतलब यूज के इंस्टॉल कर सकते हैं, कॉन्फ़िगर करने की ज़रूरत नहीं होती। ये नेटवर्क में device को एक दूसरे के साथ कनेक्ट होने में एलो करते हैं, जैसे कि कंप्यूटर से कंप्यूटर, कंप्यूटर से प्रिंटर। मतलब ये अनमैनेजेबल होते हैं। अनमैनेजेबल का मतलब इसमें कंसोल पोर्ट नहीं होता है, ना ही इसमें एस एफ पी पोर्ट होता है, ना ही इसमें कंसोल पोर्ट होता है, इसलिए ओनली इसमें अनमैनेजेबल switch होता है। इसमें ये आठ पोर्ट का हो सकता है, सोलह का हो सकता है, चौबीस पोर्ट का हो सकता है, अड़तालीस पोर्ट का हो सकता है। केवल इसमें पोर्ट होते हैं ईथरनेट पोर्ट। इसमें इनपुट दीजिए और आउटपुट अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार जितनी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप इसकी आउटपुट ले सकते हैं। मैनेजेबल switch, इस प्रकार के switch में कई प्रकार के फीचर होते हैं, जैसे हाईएस्ट लेवल की सिक्योरिटी हम प्रदान कर सकते हैं, डाटा को कंट्रोलिंग करने के लिए इसमें कन्फिगरेशन का ऑप्शन होता है, नेटवर्क को फुली मैनेजमेंट हम कर सकते हैं। मैनेजेबल switch होता है उसमें एक कंसोल पोर्ट होता है और उस कंसोल पोर्ट को हम कंसोल केबल के द्वारा हम अपने पीसी से उसको अपनी आवश्यकता के अनुसार उसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। मैनेजेबल switch होता है ये OSI layer, OSI model होता है, उसके लेयर थ्री पर ये काम करता है। इसमें जो इसकी जो पोर्ट होते हैं, पोर्ट को हम मॉनिटर कर सकते हैं, मतलब कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। इन पोर्ट का नाम अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार भी दे सकते हैं।
जिससे नेटवर्क पर किसी भी उपकरण की पहचान की जा सके। जैसे हमारे पास आठ सोलह पोर्ट का कोई switch है तो सोलह पोर्ट के switch को हम सोलह पोर्ट को अलग अलग नाम से मतलब उसको डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं कि ये फर्स्ट पोर्ट किसके लिए, सेकंड पोर्ट किसके लिए, और उस पोर्ट पर उसकी बैंडविड्थ भी हम फिक्स कर सकते हैं कि इस पोर्ट पर हमें मैक्सिमम कितनी बैंडविड्थ का डाटा देना है। तो इस तरह की ये सारी कंट्रोलिंग इस मैनेजेबल switch में होती है। इस प्रकार के उपकरण या डिवाइसों को दो भागों में विभाजित करते हैं। जो switch होते हैं मैनेजेबल switch, उनको दो भागों में डिवाइड किया गया है। एक तो smart switch होता है और एक इंटरप्राइज मैनेजेबल switch होता है। जो smart switch होता है ये फास्ट और कांस्टेंट लाइन में, मतलब जो एक तो डाटा फास्ट होता है और स्टेबल होता है, कांस्टेंट। जो लोकल एरिया नेटवर्क होता है उसमें जो डाटा फास्ट और कांस्टेंट होता है वहाँ पर हम smart switch का प्रयोग करते हैं, जो कि गीगाबिट डाटा को सपोर्ट करता है। और जो इंटरप्राइज switch है ये पूरी तरह से मैनेजेबल switch होता है, इसमें एडवांस कॉन्फ़िगरेशन भी होती है और इसको ज़्यादातर बड़े-बड़े उद्योग कंपनियों और बड़े प्रोजेक्ट में यूज किया जाता है। तो आपको केवल दोस्तों यही याद रखना है कि जो मैनेजेबल switch होता है उसको हम हमारी अपनी आवश्यकता के अनुसार उसको मैनेज कर सकते हैं। उसमें कंसोल पोर्ट होता है, OSI लेयर के, OSI मॉडल के लेयर थ्री पे काम करता है। और जो मैनेजेबल switch होता है वो दो प्रकार का होता है, smart switch और इंटरप्राइज switch. ये मैंने switch का इमेज दिखाया है, जैसे एक poe switch है, ये switch है PoE, जो ये switch दिया हुआ है ये टोटल है आठ, सोलह और चौबीस। ये चौबीस पोर्ट का switch दिया हुआ है। चौबीस पोर्ट में ये सारे पोर्ट इसके PoE पोर्ट होते हैं और जो बाकी के इधर हैं ये एसएफपी पोर्ट हैं। एसएफपी पोर्ट मतलब ये फाइबर कनेक्टिविटी को सपोर्ट करता है, इसमें एसएफपी मॉड्यूल लगता है, ये एसएफपी इंटरफेस को सपोर्ट करता है और ये कंसोल पोर्ट है। ये इस कंसोल पोर्ट में कंसोल केबल लगा करके हम इस switch को अपनी आवश्यकता के अनुसार कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। यदि आपके पास डायरेक्टली अगर फीड switch फाइबर पर आ रही है तो डायरेक्टली हम राउटर से जो कंसोल पोर्ट को पोर्ट पर हम कंसोल केबल लगा करके अपनी आवश्यकता के अनुसार इसको हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ये दूसरा इमेज दिया हुआ है, ये इसकी स्पीड के अनुसार डिफाइन किए गए हैं प्रत्येक पोर्ट। इसमें भी कंसोल पोर्ट है और इसमें ईथर मैनेजमेंट पोर्ट भी दिया हुआ है, ईथरनेट पोर्ट है और इसमें ये दो एसएफपी पोर्ट हैं ट्रांसरिसीव के लिए।
हमने मैनेजेबल स्विच और अनमैनेजेबल स्विच के बारे में देने के बाद अब आपको बताते हैं थर्ड नंबर पर होता है लैन स्विच, जो टाइप ऑफ स्विच का थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट है LAN switch, local area network switch. इसे ethernet switch या डाटा स्विच भी कहते हैं। इसका इस्तेमाल नेटवर्क में जो नेटवर्क ट्रैफिक का जो ट्रैफिक को कम करने के लिए इसका यूज होता है। इसको इस्तेमाल एक लोकल एरिया नेटवर्क पर सभी कंप्यूटरों को जोड़ने के लिए करते हैं। इन्हें ethernet switch और लोकल स्विच भी कहते हैं। ये बैंडविड्थ को सभी को समान मात्रा में भेजता है, जिससे नेटवर्क पर कोई भी ओवरलैपिंग का खतरा नहीं होता। लोकल एरिया नेटवर्क में ये स्विच को हम यूज करते हैं। फोर्थ नंबर पर है PoE switch, power over ethernet switch. ये poe switch है, इसका इस्तेमाल poe टेक्नोलॉजी पर होता है, क्योंकि जिसकी जो इसकी जो कंस्ट्रक्शन है, इसकी बनावट है poe टेक्नोलॉजी पर होती है। poe टेक्न poe का फुल फॉर्म होती है पावर ओवर ईथरनेट, और यह एक ऐसी टेक्नोलॉजी है poe टेक्नोलॉजी जो डेटा और पावर को एक ही केबल पर इंटीग्रेट करती है। poe उसी केबल पर, जिस केबल पर हमारा जो poe switch से जो ईथरनेट केबल लगती है, उसी केबल पर पावर और डाटा सिग्नल को ट्रेवल करने की अनुमति देता है। कहने का मतलब ये है कि जो poe switch से हम एक ही केबल पर डाटा और पावर ट्रांसफ़र करते हैं। इस प्रकार के जो स्विच होते हैं उनको हम networking, कैमरे, एक्सेस पॉइंट आदि जगह पर इसका यूज हम करते हैं। इसके poe switch को यूज करने से हमारे रिमोट लोकेशन पर, वो डेढ़ सौ मीटर है या दो सौ मीटर पर है, वहाँ पे यदि अगर हमारा कोई poe switch के थ्रू हमारा कोई एक्सेस पॉइंट लगा हुआ है या हमारा कोई networking कैमरा लगा हुआ है, तो वहाँ पे उस कैमरे के लिए अलग से पावर देने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे एक लैन केबल जाएगी poe switch के थ्रू निकल करके और डायरेक्टली कैमरे के ईथरनेट पोर्ट पर कनेक्ट हो जाएगी। उसी केबल पर ये पावर जाएगी, उसी पर ये वीडियो ऑडियो सिग्नल जाएगा। ये मैंने फिर दोबारा से हिकविजन का एक स्विच है, ये इसके poe पोर्ट हैं और ये अपलिंक है। अपलिंक के यूज होता है जब हम दो या दो से अधिक जब हम किस स्विचों को, poe स्विचों को आपस में कनेक्ट करते हैं। यदि ये दिखाया हुआ है आठ पोर्ट का ये स्विच है, यदि हमारे पास दस या बारह पोर्ट, बारह networking सीसीटीवी कैमरे हैं आईपी बेस, तो उनको हमें इंस्टॉलेशन करना है तो हमें दो poe स्विचों की रिक्वायरमेंट होगी। तो दो poe स्विचों के लिए हम दोनों स्विचों को आपस में इंटरकनेक्ट करने के लिए अपलिंक का यूज करते हैं। तो ये अपलिंक का पोर्ट दो स्विचों को आपस में इंटर करने के लिए, इंटरकनेक्ट करने के लिए यूज होता है। ये networking स्विच का इमेज है। ये इसके ईथरनेट पोर्ट हैं जिसमें हमारी लैन केबल कनेक्ट होती है।
networking, ये ईथरनेट जो R J forty five jack है, कनेक्टर है, जो ईथरनेट पोर्ट के इनपुट होता है, और ये आर जे इलेवन जैक है सिक्स पिन का जो टेलीफोनी में यूज होता है, और ये R J forty five eight pin का होता है। इसमें आठ तारें होती हैं, मतलब आठ पिन होती हैं, और इसकी वायरिंग हम एट फाइव सिक्सटी एट और five sixty eight B A B के अनुसार अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार इसकी हम कन्फिगरेशन मतलब इसकी वायरिंग हम करते हैं। ये एक डीलिंक का स्विच है, ये लेन केबल है। लेन केबल कुछ इस तरह से होती है, ये इसका एक इस सिरे में चला जाएगा, दूसरा ये कनेक्ट वो है वो इक्विपमेंट से कनेक्ट हो जाएगा। तो ये लेन केबल है और ये ईथरनेट पोर्ट दिए हुए हैं आठ इस स्विच के। फास्ट ईथरनेट स्विच है, सपोर्ट करता है ये। स्विच के क्या क्या एडवांटेज होते हैं, जैसे स्विच के बहुत से बेनिफिट होते हैं और एडवांटेज भी होते हैं, तो उनके बारे में आप डिस्कस करते हैं। स्विच का इस्तेमाल नेटवर्क की एबिलिटी और उसकी बैंडविड्थ को बढ़ाने के लिए किया जाता है। इसके बारे में हमने पहले ही आपको बता दिया है कि इसकी बैंडविड्थ को कैसे बढ़ाता है। जैसे हब होता है, हब अगर आठ पोर्ट का है तो वो डाटा उस पूरे आठ पोर्ट को समान रूप से डाटा ट्रांसफर करता है, बट network switch ऐसा नहीं करता। network switch के पास यदि कोई डाटा आता है तो उसको वो पहले डिटरमाइन करता है, उसके सोर्स और डेस्टिनेशन का एड्रेस का पता करता है, उसके बाद उसको डेस्टिनेशन पॉइंट तक ट्रांसफ़र करता है, फॉरवर्ड करता है। तो वो केवल जिससे एड्रेस का डाटा है वो उसी डाटा, उसी एड्रेस पर उस डाटा को फॉरवर्ड करता है, बाकी के पोर्ट पर नहीं, जिससे उसकी बैंडविड्थ कंज्यूम नहीं होती। और बैंडविड्थ कंज्यूम नहीं होगी तो बैंडविड्थ वो बढ़ाने के लिए काम, काम करेगा। इसके सेकंड पॉइंट है, इसके इस्तेमाल से इंडिविजुअली होस्ट पीसी के वर्कलोड को कम किया जा सकता है। ये इंडिविजुअली जैसे ये वही बात आती है कि एट पॉइंट एट पोर्ट है तो वो जिसकी रिक्वायरमेंट होगी उसी को ही वो डाटा ट्रांसफ़र करेगा, बा, बाकी के जो फ्री मतलब जो पीसी होंगे वो फ्री होंगे। ये नेटवर्क के परफॉर्मेंस को बढ़ाने में मदद करता है। हब से ज़्यादा इंटेलिजेंट है वो होता है। इंटेलिजेंट का मतलब यही है कि वो डाटा को पहले डिटरमाइन करेगा, फिर सोर्स डेस्टिनेशन का एड्रेस का वो वेरीफाई करेगा, उसके बाद वो डेस्टिनेशन पॉइंट तक वो फॉरवर्ड करता है डाटा को। स्विच को हम डायरेक्टली वर्क स्टेशन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। स्विच यदि अगर हमारा कोई लोकल एरिया नेटवर्क है तो एक लोकल एरिया नेटवर्क में एक स्विच के साथ हम हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार जितना पोर्ट का राउट स्विच यूज करना है वो यूज करके हम एक वर्क स्टेशन पे डायरेक्टली पीसी को वो स्विच से कनेक्ट कर सकते हैं। OSI layer के टू पर ये काम करता है, जो कि एक अनमैनेजेबल स्विच होता है, जबकि मैनेजेबल स्विच लेयर थ्री पर काम करेगा।
Switch intelligent device है जिसको अधिक पोर्ट रखने वाले उपकरण के तौर पर देखा जाता है। Switch एक्टिव device है, नेटवर्क पर सॉफ्टवेयर नेटवर्क को मैनेजमेंट को सपोर्ट करता है। यह बैंडविड्थ की क्षमता को बढ़ाता है और switch होता है वो आठ पोर्ट, सोलह, चौबीस या अड़तालीस पोर्ट के, ये अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार मार्केट में ये अवेलेबल है जिसको आप यूज कर सकते हैं। और जो switch होता है वो ब्रॉडकास्ट, मल्टीकास्ट और यूनिकास्ट तीनों प्रकार के कम्युनिकेशन को ये सपोर्ट करता है, यूनिकास्ट, मल्टीकास्ट और ब्रॉडकास्ट। ये switch है, switch का एक इमेज फिर मैंने दिखाया है आपको। ये जैसे सोलह पोर्ट का switch है, वन टू पोर्ट, दो नंबर पोर्ट नीचे, थ्री ऊपर आ गया, फोर्थ नीचे, फिफ्थ ऊपर है, सिक्स नीचे। तो जैसे यदि अगर हमारा एक नंबर पोर्ट पे एक केबल लगी हुई है, इससे पीसी कनेक्ट है और ये ऑन है, तो एक नंबर यहाँ पॉइंट पे ये एलईडी ब्लिंक करेगी। दो नंबर पे कनेक्ट है तो दो नंबर पे ब्लिंक करेगी। यदि तीन नंबर पे यहाँ पे हमने केबल लगी हुई है परंतु नेक्स्ट एंड पर पीसी अगर डाउन है, मतलब पावर ऑफ है, तो तीन नंबर की एलईडी ब्लिंक नहीं करेगी। इससे ये पता चल जाएगा कि मेरे तीन नंबर का जो यूजर है वो अभी डाउन मोड में है। तो ये एक इंडिकेशन पैनल भी इसमें दिखाया गया है। Switch कैसे काम करता है? Switch अपने कार्य को सीक्वेंस तरीके से perform करता है, जिसमें जब कोई device इससे कोई जुड़ता है तो यह अपने मैक एड्रेस को नोट करता है। मैक एड्रेस मतलब media access control. MAC address क्या होता है इसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया है और मैं उसका डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दूंगा, उसको अगर आप चाहें तो देख सकते हैं कि मैक एड्रेस क्या है और इसकी रिक्वायरमेंट क्यों होती है और switch उसको मैक एड्रेस बेस पर कैसे perform करता है, इसके बारे में आप उस वीडियो को देख सकते हैं। ये मैक एड्रेस को नोट करता है और एक कोड जो device के नेटवर्क इंटरफेस कार्ड में बैक करता है। जो नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होता है, निक कार्ड, वो इक्विपमेंट के में होता है, जहां से उस निक कार्ड में ही ईथरनेट पोर्ट होता है, उसी ईथरनेट पोर्ट के थ्रू ये switch से कनेक्ट होता है, जो एक ईथरनेट केबल से जुड़ा होता है और switch से कनेक्ट होता है। मैक एड्रेस का उपयोग ये जानने के लिए करते हैं कि कौन से जुड़े device से पैकेट भेजे जा रहे हैं और आने वाले पैकेट कहाँ वितरित किए जाएंगे। इसीलिए मैक एड्रेस आईपी एड्रेस के विपरीत फिजिकल device की पहचान करता है, जिससे एक उपकरण को गतिशील रूप से बदला जा सके और परिवर्तित किया जा सके। ये मैक जो ये फंक्शन है ये switch का है, क्योंकि switch यदि उसके पास कोई डाटा आता है तो वो मैक एड्रेस के द्वारा उसके सोर्स और डेस्टिनेशन पॉइंट को वेरीफाई करता है, उसके बाद डेस्टिनेशन पॉइंट पर उसको फॉरवर्ड करता है। जब कोई device किसी अन्य device को कोई पैकेट भेजता है और वह पैकेट स्विच में पहुंचता है तो ऐसे में वह उसके हेडर को रीड करता है ताकि ये पता लगा सके कि उस पैकेट के साथ क्या और किस तरह का करना है। अगर वह पैकेट उसके गंतव्य से मेल खाता है तो उसको उसके निश्चित स्थान पर आसानी से पहुंचा जा पहुंचाया जा सकता है। मतलब इसकी डेस्टिनेशन पॉइंट से इसकी इन्फॉर्मेशन मेल खाती है तो उसको इसके डेस्टिनेशन पॉइंट तक पहुंचा देता है। ये S F P port base switch है, इसमें राउटर की रिक्वायरमेंट नहीं होती, राउटर से आपकी कनेक्टिविटी होगी वो थ्रू एस एफ पी पोर्ट मतलब फाइबर से होगी। ये एस एफ पी इंटरफेस है, तो ये एस एफ पी इंटरफेस इसमें इस प्रकार के एक स्विच दिखाया गया है। Function of the switch, switch के कार्य क्या है? networking switch OSI model के डेटा लिंक लेयर लेयर टू पर आ, काम करता है, जो अनमैनेजेबल स्विच होता है, और जो मैनेजेबल स्विच होता है लेयर थ्री पर काम करता है और अपने समस्त कार्य हाफ के विपरीत एक होस्ट को संदेश फॉरवर्ड करता है। तो इसकी जो मुख्य बिंदु वो जो कार्य हैं ये है जो एड्रेस को लर्निंग, स्विच ट्रैफिक फॉरवर्डिंग नियमों का उपयोग कर, मतलब स्विच होता है जो ट्रैफिक के फॉरवर्डिंग नियमों का उपयोग करके ईथरनेट से जुड़े, मतलब स्विच से जुड़े स्विच पोर्ट के मध्य फ्रेम के प्रसारण को नियंत्रित करता है, मतलब ब्रॉडकास्ट को नियंत्रित करता है। जब कोई इंटरनेट उपकरण कोई फ्रेम भेजता है तो वो फ्रेम को दो एड्रेस पर अपना कार्य करता है। पहला एड्रेस जहां से फ्रेम भेजा गया है और दूसरा एड्रेस सोर्स का एड्रेस, मतलब कहां से भेजा गया है और किसके लिए भेजा गया है, उन दोनों एड्रेसों के संबंध में जानकारी लेता है। जिस तरह से एक स्विच भेजे जाने वाले प्राप्त करने वाले कंप्यूटर सिस्टम का पता लगाता है, ये बेहद ही आसान है। ये इसको आइडेंटिफाई करता है और इसका डाटा जब मैच हो जाता है तो उसको फॉरवर्ड कर देता है। तो ये एड्रेस को लर्न करने का काम करता है, पहला पॉइंट। दूसरा है फॉरवर्डिंग। इस प्रक्रिया में स्विच में जब any data frame network switch के एक पोर्ट पर पहुंचता है तो स्विच इंटरनेट फ्रेम के सोर्स मैक एड्रेस को लर्निंग करने के हिस्से के रूप में रीड करता है और ये डेस्टिनेशन मैक एड्रेस को फॉरवर्ड कर रही है के रूप में फॉरवर्ड कर देता है। यदि मैक टेबल पर मौजूद डेस्टिनेशन एड्रेस से मिलता है तो मैक एड्रेस जो सोर्स के मैक एड्रेस को लर्न कार्य के हिस्से के रूप में रीड करता है और यह डेस्टिनेशन मैक एड्रेस को फॉरवर्ड कार्य के हिस्से के रूप में रीड करता है। यदि मैक एड्रेस टेबल पर मौजूद डेस्टिनेशन एड्रेस से मिलता है, क्योंकि जो स्विच होता है, स्विच के पास जो टेबल होती है उस टेबल में सोर्स का मैक एड्रेस होता है और डेस्टिनेशन पॉइंट का मैक एड्रेस भी रीड करके रखता है। यदि वो मैक एड्रेस आपस में मैच करता है तो ही ये डाटा को फॉरवर्ड करता है।
यदि किसी switch के आठ पोर्ट है ना, आठ पोर्ट पर ही उसके आठ पोर्ट पर कनेक्ट किए हुए आठों इक्विपमेंट पीसीओ के मैक एड्रेस को ये रीड करके रखता है। और इसके बाद जैसे ही यदि कोई डाटा आता है तो उस डाटा के सोर्स के मैक एड्रेस को रीड करने के बाद उस डाटा में उसके डेस्टिनेशन पोर्ट का मैक एड्रेस भी आईपी एड्रेस उसमें इनबिल्ड होता है। तो अब यदि उसके पास जो डाटा आया है तो मैक एड्रेस जो उसने ऑलरेडी जो आइडेंटिफाई किए हुए हैं विद इंक्लूडेड आईपी एड्रेस, तो वो उस डाटा को मैच करने के बाद ही डाटा को उस संबंधित मैक एड्रेस वाले वाले पोर्ट पर ही उस डाटा को फॉरवर्ड कर देता है। लूप एविडेंस एवोडेंस अक्सर लैन में किसी एक लिंक के खराब होने पर सभी नेटवर्क के कार्य की विफलताओं से बचने के लिए अनेक आवश्यक लिंकों का निर्माण किया जाता है। ये एक ऐसी स्थिति में इसे सुचारू रूप से कर, मतलब ये प्रोटेक्शन, लूप प्रोटेक्शन भी इसको बोल सकते हैं। switch को यदि एक लिंक डाउन होता है तो दूसरे पर ऑटोमेटिक ये शिफ्ट हो जाएगा। कांस्टेंट मल्टी होस्ट, एक switch में हब की तुलना में अधिक पोर्ट होते हैं जिसके कारण से स्टार टोपोलॉजी की रूटिंग अनुमति प्रदान कर देता है। मतलब जो switch होता है वो आठ पोर्ट, सोलह, चौबीस, अड़तालीस कई प्रकार के पोर्ट होते हैं, उसको रिक्वायरमेंट के अनुसार आप उसको यूज कर सकते हैं। तो एग्जामिनेशन की दृष्टि से कुछ क्वेश्चन हमने जो सेलेक्ट किए हैं वो आपके सामने है। अनमैनेजेबल switch OSI model के कौन से लेयर पर काम करता है? इसका आंसर है switch अनमैनेजेबल switch होता है वो data link layer, data link layer, layer two OSI model पर काम करता है। switch का प्रयोग networking में कहाँ किया जाता है? तो switch का प्रयोग local area network to connect multiple computer, local area network में मल्टीपल कंप्यूटरों को कनेक्ट करने के लिए, आपस में कनेक्ट करने और उनके बीच कम्युनिकेशन कराने के लिए यूज होता है। switch का मुख्य काम क्या है? इसका मुख्य कार्य है नेटवर्क के नोड्स, नेटवर्क के नोड्स के मध्य डेटा पैकेट वाले फ्रेम को भेजना। कहने का मतलब यह है दो या दो से अधिक पीसी जब एक switch से कनेक्ट हैं तो उनके बीच में जो डाटा के पैकेट के फ्रेम होते हैं उनको एक दूसरे के पास भेजना, जिसकी रिक्वायरमेंट होती है उसके मैक एड्रेस के मुताबिक ही उसको सोर्स से डेस्टिनेशन तक फॉरवर्ड करने का काम switch का होता है। मुख्य रूप से switch को उनके कार्य के तरीके और उनकी विशेषताओं के आधार पर कितने भागों में डिवाइड किया गया है? switch को उनके कार्य और तरीकों के आधार पर मुख्य रूप से चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है अनमैनेजेबल switch, सेकंड नंबर पे है मैनेजेबल switch, थर्ड नंबर पे है इसका लैन switch और फोर्थ नंबर पे है इसका poe switch. तो ये चार प्रकार के इसके स्विचों के हो गए। switch क्या है? network switch क्या है? switch एक ऐसी networking device होती है जो नेटवर्क में device को एक दूसरे के साथ कनेक्ट होने में मदद करता है, जिससे कि वो डाटा का ट्रांसफर नेटवर्क में कर सके, मतलब वो नेटवर्क में डाटा कम्युनिकेशन कर सके, एक दूसरे को अपना डाटा शेयर कर सके।
Switch और हब में कॉमन फीचर क्या है? Switch और हब में कॉमन फीचर ये कि भाई इसमें switch में और हब में दोनों में कॉमन मतलब multiple R J forty five port होते हैं, मतलब दोनों में R J forty five jack होते हैं, दोनों में पावर सप्लाई का भी प्रोविजन होता है और कनेक्शन लाइट का, मतलब जैसे ही उसमें का इनपुट दिया तो वो उसकी एक इंडिकेशन पैनल होता है, वो उसमें शो करता है। poe switch किस सिद्धांत पर कार्य करता है? poe switch poe technology पर कार्य करता है। poe का फुल फॉर्म होती है पावर ओवर ईथरनेट। इसमें ये एक ही मीडिया पर पावर और डाटा को डिटरमाइन करके एक ही मीडिया पर, मतलब एक ही केबल पर पावर और सिग्नल को ट्रांसफर करने का काम करता है poe switch. Switch कौन से बेस पर काम करता है? Switch मैक एड्रेस बेस पर करता है, काम करता है। क्या switch intelligent device की Intelligent Devide की तरह कार्य करती है? एक Intelligent Device मतलब एक switch एक Intelligent Device है, अर्थात ये किसी डेटा को उसको उपयुक्त डिवाइस तक तब भेजती है जब उसका जो सोर्स एड्रेस और डेस्टिनेशन एड्रेस आपस में मैच हो जाते हैं। जो उसके पास डाटा आता है, उसकी जो टेबल होती है, टेबल में मैक एड्रेस के पास जो टेबल हो, सॉरी switch के पास जो टेबल होती है, उसमें सोर्स और डेस्टिनेशन का डाटा मैच होने के बाद ही ये डाटा को फॉरवर्ड करता है। इसीलिए ये मैक एड्रेस ये का switch होता है, ये कंप्यूटर हब की तुलना में Intelligent Device होती है। राउटर और होस्ट के मध्य इंटरफेस का काम कौन करता है? तो राउटर और होस्ट के बीच में switch इंटरफेस का काम करता है। How many port available on PoE switch? तो poe switch में आठ पोर्ट हो सकते हैं, बारह, चौबीस, अड़तालीस, मतलब ये आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार अवेलेबल मार्केट में है, जिसको आप अपनी आवश्यकता के अनुसार परचेज कर सकते हैं। Why use switch MAC address? Why use switch MAC address? MAC address switch MAC address को क्यों यूज करता है? Switch होता है वो फिजिकल डिवाइस की आइडेंटिफिकेशन के लिए मैक एड्रेस का यूज करता है। फिजिकल डिवाइस की आइडेंटिफिकेशन के लिए switch मैक एड्रेस का यूज करता है। Why switch use MAC address? यह पैकेट को और उसके सही और चयनित स्थान पर भेजने के लिए मैक एड्रेस का प्रयोग करता है। Why switch use in networking? Switch का उपयोग networking में अवेलेबल बैंडविड्थ को बढ़ाने के लिए होता है, क्योंकि ये बैंडविड्थ को कंज्यूम होने से बचाता है। तो दोस्तों, आज हमने इस switch के बारे में हमने आपको बेसिक जानकारी दी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो कैसा लगा ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लीज़ बताइए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़। Thank you.